हरे कृष्णा आने वाला है कृष्ण भक्तों के लिए साल का सबसे बड़ा दिन यानि राधा अश्टमी वो दिन जब श्रीकृष्ण की शक्ति उनकी प्रिय राधा रानी का अवतार इस धर्ती पर हुआ था आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कब और कैसे करें राधा अश्टमी का व्रत कब होगा राधा अश्टमी व्रत को खोलने का शुबमूरत राधा अश्टमी के दिन कैसे करें राधा रानी की पूजा और इस दिन क्या काम आपको भूल से भी नहीं करने हैं क्या तक करने का फल एक राधा चिमी प्लत करने से मेल जाता है पर औलर जाता है श्री राधाजी सर्वतीत मई एवं एश्वरे मईइं इनके भकतों के घर में सदा ही लक्श्मी डिका वासा था जो श्रात करते हैं उन साध को कि सभी मनौ कामनाई पूरी होती ए क्रिपास से धन की प्राप्ति होती है और मोक्ष की इच्छा रखने मालों को मोक्ष मिलता है राधाजी के पूजा के बिना श्रीक्रश्न की पूजा अधूरी रहती है एक बार देवर्शी नारद ने भगवान सदा शिव से चरणों में प्रणाम करके पूचा कि श्री राधा देवी लक्षमी देवपत्नी, महालक्षमी, सरस्वती, अंतरंग विद्या, वैश्नवी, मूल प्रक्रती, वेद कन्या, मुनी कन्या आधी में से कौन है इस प्रश्न के उत्तर में भगवान शिव ने कहा कि किसी एक बात की क्या कहीं कोटी-कोटी महालक्षमी भी श्री राधा के चरण कमलो श्री क्रश्न को भी मुहित करने वाली है, इसलिए इन्हें मदन मोहन मोहीनी भी कहा जाता है, इसी कारण अनत मुख से भी मैं उनका वर्णन नहीं कर सकता, भाद्रपदमास के ख्रश्न पक्ष की अश्तमी के दिन द्वापर युग में भगवान श्री क्रश्न धरती पर प अवतार लीला नहीं कर सकते थे, साक्षार श्रीक्रश्न नहीं श्री राधा से प्रातना की थी, कि मेरा प्रित्वी पर अवतार लेने का समय आ गया है, अथा आप भी अवतार लीजे, तब श्री राधा से पहले पूरा गोलोक व्रिदावन एक अलग स्वरूप में धरती प्रकट हुआ था, क्योंकि जहां व्रिदावन नहीं, जहां गोवर्दन नहीं, जहां यमुना नहीं, वहां राधा रानी अवतार नहीं लेती, धरती पर व्रजशेत्र व्रिदावन बनने के बाद, श्री राधा यहां राधा अश्टमी के दिन अवतार लेती है, राधा पूजा के शुबमूरत इस साल भादरपदमा के शुक्ल पक्ष की अश्टमी तिथी 10 सितंबर मंगलवार को राद 11 बचकर 11 मिनट से शुरू हो रही है और इस तिथी का समापन 11 सितंबर बुदवार को राद 11 बचकर 46 मिनट पर होगा उधिया तिथी के आधार पर रादा पूजा के लिए आपको दो गंटे 29 मिनट का शुबमूरत प्राप्त होगा जो लोग रद रखेंगे वो दिन में 11 बचकर 3 मिनट से दुपहर एक बचकर 32 मिनट तक रादा अश्टमी के पूजा दुपहर भी करते हैं और दुपहर के समय में ही रादा रानी का पंचामृत यानि दूद, दही, गी, शैद और चीनी से अभिशे किया जाता है रादा अश्टमी पर जेश्ठा नक्षत्र सुबह से लेकर रात 9 बचकर 22 मिनट तक रहेगा उसके बाद मूल नक्षत्र प्रारम होगा इस दिन ब्रहम मूरत सुबह 4 बचकर 32 मिनट से सुबह 5 बचकर 18 मि मिनट तक बन रहा है इसके बाद आयुश्मान योग बनेगा रादा अश्टमी के पूजा प्रीती योग में ही होगी वहीं रवे योग का निर्मान रात में 9 बचकर 22 मिनट पर होगा और अगले दिन 12 सितंबर को सुबह 6 बचकर 5 मिनट तक रहेगा आईए अब जानते हैं पूरी पूजा विदी अन्य व्रतों की बाती इस दिन भी प्रात हकाल सोर्योदे से पूर्व उठकर स्नानादी क्रियाएं पूरी करके श्री रादा जी का विदीवत पूजन करना चाहिए इस दिन श्री रादा कृष्ण के मंदिर में ध्वजा पुष्पमाला बस्र पता का तोरण फूल वविभिन प्रकार के मिश्ठानों एवं फलो से श्री रादा जी की स्तुति करनी चाहिए इस दिन रादा कृपा का टाक्ष और रादा सैस्त्र नाम आवश्य परना चाहिए पूरे दिन व्रत करना चाहिए आप राधा अश्टमी का व्रत बाकी आम व्रतो पर श्री राधा क्रिश्ण की युगल मूर्ती पश्टिम दिशा की ओर मुख करके स्थापित करें फिर श्री राधा को पंचाम्रित फलो के रस आधी से स्नान कराएं इसके बाद राधा रानी को नीले रंग के वस्रों और आभूशनों से श्रिंगारित करें इस दिन पारे चैनल पर भी राधा अश्टमे के दिन डाली जाएगी आप उसे आवश्य सुनें पूरी श्रधा से राधा रानी के लिए व्रत करने का संकल्प लें और पूरे दिन ज्यादा से ज्यादा क्रिश्ण नाम का जाप करें तो इस दिन राधा जी को पायल चड़ाना अत् होता है राधा अश्टमे के व्रत हमें को करें कि आप र्याध में अगले दिन सूरे उद्य के बाद खोल सकते राधा अश्टमी का व्रत खोलने के लिए पहले राधा रानी के पूजा सुभा उठकर करें और उन्हें घर पर साथविक तरीके से बिना प्याज लैसुन के बनाए गए भोजन का भोग लगाएं ये भोग कैसे भी हो सकते हैं मीठे या नमकीन इस भोग को ही प्रसाद की लिएंकर गलतियां जो आपको राधा अश्टमी के दिन बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए राधा अश्टमी पर काले कपड़े पहन कर पूजा ना करें क्योंकि शुब अवसरों पर काले वस्र नहीं पहने जाते इस दिन पीले या नीले रंगे कपड़े पहनना शुब दिन श्री कर्शन को चढ़ाने के लिए तोलसे के पत्त न तोड़े क्योंकि तोलसी देवी राध़-रानी की प्रिया शखी और सहय चरी है और राध़ स्थमी के दिन तुल्सी देवी का भी व्रद होता है जो आपके तोलसी में पानी देने या पत्ते तोड़ने से तूच जाता है इसलिए आपको राधा अश्टमी पर तोलसी में नहीं पानी देना है और नहीं आपको तोलसी देवी के पत्ते तोड़ने है श्रीमती राधाराने को तोलसी पत्र नहीं चड़ाया जाता इसलिए आप तोलसी पत्र केवल कि पोजा में कर सकते हैं ऐसी ओर जरूरी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भूले हरे क्रिश्चना